Hi viewers, welcome to Silai Mantra. मैं गायत्री आसरी आज आपके लिए लेडीज़ pant plazo की कटिंग बताने वाली हूँ। तो मैंने बड़े ही सरल तरीके से इसकी कटिंग बताई है और जो बिगिनर्स है इसकी कटिंग बड़ी आसानी से कर सकता है। तो ये आप देख सकते हो कि मेरे पास ये पीस है और इस ये पीस मेरा कितना है तो मैं आपको मेज़र करके दिखा देती हूँ। तो मैंने यहाँ पे ये डबल फोल्ड में यानी कि फोर फोल्ड में मेरा कपड़ा है। तो इसको मेज़र करने के बाद ये जो इसकी लंबाई है वो अड़तीस इंच है, यानी कि एक मीटर में दो इंच कम कपड़ा है मेरा। तो इसी में मैं छत्तीस इंच की लंबाई निकालूंगी। तो इसके लिए सबसे पहले आपको कपड़े को उल्टा फोल्ड कर लेना है जिस तह में कपड़ा आता है, यानी कि सिंगल में आपको फोल्ड करके रखना है। तो मैं आपको फोल्ड करके दिखा देती हूँ। तो मैंने यहाँ पे कपड़े को उल्टा फोल्ड कर लिया है और किनारी को मैंने अपनी तरफ रखा है और जो इसका फोल्ड भाग है उसको दूसरी तरफ रखा है। सबसे पहले आपको ऊपर की तरफ जो है इसका तिरछापन निकाल देना है और ये निकालना ज़रूरी है। तो आपको भी इसी प्रकार पहले ऊपर से तिरछापन निकाल देना है। अब ऊपर की तरफ मैं सवा इंच की बेल्ट रखने वाली हूँ, यानी कि आगे मैं बेल्ट लगाने वाली हूँ पेस्टिंग पेपर से और पीछे की तरफ मैं इलास्टिक डालने वाली हूँ। तो सवा इंच की बेल्ट लगाने के लिए मुझे क्या करना है कि मैं आधा इंच इंची टेप को, यानी कि जो लाइन लगाई है मैंने, वहीं पे आधा इंच ऊपर रखते हुए प्लाजो की लंबाई का निशान लगाऊंगी, यानी कि जितनी भी आपके पैंट प्लाजो की जो लंबाई है उसका निशान लगाना है। तो मैं यहाँ पे थर्टी सिक्स इंच का निशान लगाऊंगी और निशान लगाने के बाद इस निशान को आपको सीधा कर देना है। तो ये आपका निशान जो है वो सीधा होना चाहिए, टेढ़ा नहीं होना चाहिए। अब इसके बाद नीचे बॉटम में आपको जितना भी फोल्ड करने के लिए रखना है तो उतना आप ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पे दो इंच रखा है, तो आप दो इंच से कम यानी कि डेढ़ इंच भी ले सकते हो। अब इन दोनों मार्क को भी मैं सीधा कर लूँगी, यानी कि इसको मिला देना है। तो मैं साइड में जो मेरी किनारी है तो मैं पहले किनारी को निकालूंगी क्योंकि मुझे किनारी को नहीं रखना है। तो पहले मैं इसका निशान लगाऊंगी और इसको बाद में कटिंग कर दूंगी। तो मैंने ये किनारे में भी निशान लगा दिया है। अब आसन का निशान लगाना है। तो आसन का निशान लगाने के लिए आपको क्या करना है कि जितना भी आपका हिप साइज़ है उसको वन फोर्थ करना है और उसमें आपको एक इंच प्लस करना है, उतना ही आपको निशान लगाना है और इंची टेप को आपको आधा इंच ऊपर की तरफ ही रखना है। तो मैंने यहाँ पे आसन का निशान लगा दिया है और जितना मैंने आगे की तरफ लिया उतना ही मैं यहाँ पे दूसरी तरफ निशान लगाऊंगी और इस निशान को सीधा कर दूंगी। अब इसके बाद ऊपर कमर का निशान लगाना है और कमर का निशान लगाने के लिए आपको हिप का वन फोर्थ प्लस डेढ़ इंच करना है। यदि आपको थोड़ा टाइट रखना है तो आप एक इंच कर सकते हो और लूज़ प्लाजो में ये दो इंच प्लस किया जाता है, लेकिन आपको यही ध्यान रखना है कि मैंने यहाँ पे कमर के हिसाब से निशान नहीं लगाया, हिप के हिसाब से ही मैंने निशान लगाया है। और जितना ऊपर की तरफ मैंने निशान लगाया है तो उतना ही मैं नीचे आसन की तरफ लगाऊंगी।
और उसके बाद इन दोनों निशानों को आपस में मिला देना है, यानी कि ऊपर वाले और नीचे वाले निशान को मिला देना है। अब इसके बाद आपको गोलाई के लिए यानी कि लूजिंग जो साइड में गोलाई दी जाती है उसका निशान लगाना है। तो मैं यहाँ पे पौने दो इंच के करीब रखने वाली हूँ। तो ये भी हिप के अकॉर्डिंग ही लगाया जाता है। यदि आप 40 इंच के हिप का प्लाजो बना रहे हो तो आप ढाई इंच लगा सकते हो। यदि 40 से पा यानी कि बड़ा साइज बना रहे हो 40 से भी ज़्यादा, तो आपको पौने तीन इंच भी ले सकते हो। यहाँ पे यहाँ पे तीन इंच तक भी लिया जाता है। अब इसके बाद एक इंच की गोलाई दे देनी है। तो मैंने यहाँ पे एक इंच की गोलाई कर दी है। अब इसके बाद घुटने की लंबाई का निशान लगाना है और घुटने की लंबाई का निशान लगाने का सिंपल मेथड है कि जितने भी आपके प्लाजो पैंट की लंबाई है उसको हाफ कर दीजिए तो आपके घुटने की लंबाई निकल आएगी। और वैसे भी अगर आप मोरी ज़्यादा रखते हो नीचे से तो आपको घुटने की लंबाई की ज़रूरत नहीं है। यदि आप मोरी को कम रख रहे हो फिर आपको घुटने की लंबाई का निशान लगाना होगा। तो वैसे सत्रह या अठारह इंच के बीच घुटने की लंबाई का निशान लगाया जाता है, या फिर आप मेज़रमेंट द्वारा भी घुटने की लंबाई ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पे घुटने की लंबाई का भी निशान लगा दिया है। अब इसके बाद जो आसन वाली लाइन है उसका हाफ करना है, यानी कि जितना भी है। तो मैं पहले इसको मेज़र करूँगी ये कितना है, यानी कि मैंने जो आगे वाले जो किनारी पे निशान लगाया था मैंने उसको छोड़ा है, उसको छोड़ के मैंने मेज़र किया है। उसके बाद उसको हाफ कर लेना है और हाफ ही आपको निशान लगा देना है। और जितना भी यहाँ पे मेज़रमेंट आ रहा है उतना ही आपको नीचे की तरफ यानी कि बॉटम की तरफ निशान लगाना है, यानी कि आपका कम या ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो मैंने किनारी को छोड़ा है और जितना नीचे है उतना ही मैं ऊपर की तरफ कमर की तरफ भी निशान लगाऊंगी, यानी कि इसका सेंटर पॉइंट निकालना है। अब इन सभी निशानों को आपस में मिला देना है क्योंकि ये क्रीज लाइन है और इसी क्रीज लाइन पे ही जो मोरी का निशान लगेगा। तो मैं सारे निशानों को मिला दूंगी। अब जितनी भी आपकी मोरी है उसको वन फोर्थ करना है। वन फोर्थ करने के बाद ही आपको निशान लगाना है, यानी कि जो बीच वाला जो ये सेंटर पॉइंट है इसके वन फोर्थ एक तरफ होगा और वन फोर्थ एक तरफ होगा। तो मैं यहाँ पे बीस इंच यानी की पूरी जो राउंड में बीस इंच मोरी रखने वाली हूँ। तो बीस इंच का वन फोर्थ हुआ पाँच इंच, यानी कि पाँच इंच मैं एक तरफ रखूँगी और पाँच इंच मैं एक तरफ रखूँगी। तो ये सेंटर पॉइंट से मैं पाँच इंच का निशान एक तरफ लगाने वाली हूँ और पाँच इंच का निशान मैं दूसरी तरफ लगाने वाली हूँ। तो इस प्रकार ये पूरा राउंड में बीस इंच हो जाएगा। तो यहाँ पर आप अपनी मर्ज़ी के अकॉर्डिंग जो है बॉटम की मोरी रख सकते हो। अब इसके बाद आसन वाले निशान और नीचे बॉटम वाले निशान को मिला देना है, यदि आपके पास ये लेग शेपर हो तो। यदि ये नहीं है तो इसके बिना भी आप निशान लगा सकते हो। अब इसी लेग शेपर को मैं इस प्रकार टर्न करते हुए दूसरी तरफ निशान लगाऊंगी, यानी कि ऊपर वाले और नीचे बॉटम वाले निशान को आपस में मिलाते हुए निशान लगा देना है।
तो मैंने यहाँ पे निशान लगा दिया है।
और नीचे की तरफ
अब नीचे बॉटम की तरफ जो दबाव के लिए दो इंच रखा था उसको आपको थोड़ा तिरछा निशान लगाना है, यानी कि दो सूत आपका थोड़ा तिरछा होना चाहिए। इससे जब आप इसको फोल्ड करोगे तो ये राउंड में अच्छी तरह से फोल्ड हो जाएगा।
इसके बाद यहाँ से आपको क्या करना है,
अब साइड में भी मैं हल्की सी गोलाई करूँगी ताकि इसकी जो शेप है वो अच्छी तरह से आ जाए। तो मैंने यहाँ पे थोड़ी हल्की सी इसकी गोलाई कर दी है।
तो जैसे मैंने यहाँ पे थोड़ा सा कर्व के तौर पे यहाँ से थोड़ी चोंच लाने के लिए
अब इसके बाद इसकी मैं पूरे की आपको कटिंग करके दिखा देती हूँ।
इस पॉइंट से आपको ये पूरी कटिंग।
यदि आपकी दो मीटर कपड़े में pant plazo की लंबाई नहीं बैठ रही है तो आप साइड में कपड़ा देख रहे होंगे, तो इसमें आप जॉइंट यानी कि नीचे बॉटम की तरफ आप जॉइंट लगा सकते हो, यानी कि जो मैंने दो इंच एक्स्ट्रा रखा है उसमें आप दो इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लगा सकते हो, तो आपकी लेंथ जो है वो पूरी हो जाएगी।
और ये इसकी
तो मैंने इसकी कटिंग कर दी है। अब इसके बाद जो पीस है उसी पीस पे मैं इसी पीस को रखते हुए कटिंग करूँगी, क्योंकि जो pant plazo है उसकी कटिंग अलग-अलग पल्ले की की जाती है, यानी कि एक साथ नहीं होती है उसकी कटिंग। तो पहले मैं इस कपड़े को अच्छी तरह से सेट करूँगी, यानी कि इसमें कोई सलवटें वगैरह नहीं होनी चाहिए।
इस वाले को
इसको सेट करने से पहले आपको ऊपर की तरफ दो इंच कपड़ा एक्स्ट्रा रखना है, यानी कि ऊपर की तरफ पहले दो या ढाई इंच कपड़ा आपका एक्स्ट्रा होना चाहिए, उसके बाद ही इसको सेट करना है। तो मैं पहले नीचे से सेट करके देखूँ कि मेरा ऊपर से कितना कपड़ा बचा है, और साइड से मैं किनारे को छोड़ूंगी। और कपड़े को आपको एकदम सीधा कर लेना है, यानी कि आपका कपड़ा बिल्कुल भी टेढ़ा नहीं होना चाहिए।
आपको सीधा
इस प्रकार टेढ़ा तिरछा कपड़ा नहीं होना चाहिए। यदि आपका तिरछा कपड़ा होगा तो आपका plazo घूम सकता है।
टेढ़ा नहीं होना, क्योंकि आपको जो plazo
और अब मैं ऊपर की तरफ मेज़रमेंट करूँगी कि मेरा ये यहाँ पे कितना बचा, तो मेरा यहाँ पे डेढ़ इंच के करीब है। यदि आपको बड़ा साइज़ बनाना है तो आपका दो या ढाई इंच एक्स्ट्रा कपड़ा होना चाहिए।
मेजर करनी है वो आपको बैक
तो मैंने यहाँ पे आगे वाले पल्ले में सिलाई के लिए कोई कपड़ा नहीं रखा, यानी कि एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं रखा। जो भी चेंज होगा वो बैक वाले पल्ले में होगा।
तो इसके लिए आपको क्या
तो इसके लिए जो आसन वाली लाइन है उसको पहले मैं सीधा करूँगी, यानी कि सीधी एक लाइन लगाऊंगी।
यहाँ से मैं पहले आपको सीधी लाइन, पहले सीधी मैं आपको लाइन लगा दूँगी यहाँ से,
तो पहले यहाँ पे आपको एक सीधी लाइन लगा लेनी है और ऊपर जो कमर की तरफ भी एक सीधी लाइन लगा देनी है जहाँ पे आसन की गोलाई आई हुई है।
तो ये वाला है जो पल्ला है इसके बाद सीधी लाइन लगानी है। और यहाँ से आपको क्या,
अब इसके बाद नीचे से आसन की तरफ दो इंच रखना है। यदि आप बड़ा साइज बना रहे हो तो आपको ढाई इंच रखना है और ऊपर भी मैं दो इंच रखूँगी।
तो मेरा यहाँ पे ये डेढ़ इंच है,
और यहाँ पे ये मेरा डेढ़ इंच है।
मेजर करनी है।
तो यदि आप बड़े साइज़ का pant plazo बना रहे हो तो आपको दो या ढाई इंच तो आपको रखना ही है। इससे आपका जो plazo है वो पीछे की तरफ नीचे सरकता नहीं है और फिटिंग भी सही रहती है। तो मेरा ये डेढ़ इंच है तो मैंने डेढ़ इंच रखा है।
ये डेढ़ इंच रखा है।
तो पहले मैं इसका एक सीधा निशान लगाऊंगी। अब इसके बाद जो नीचे आसन वाला है उसको भी यहाँ पे पॉइंट देते हुए इस लाइन को आपको सीधा कर लेना है।
तो मैंने यहाँ पे सीधी लाइन लगा दी है। अब इसके बाद आगे वाले पल्ले के निशान से आसन वाले निशान को तिरछा मिला देना है, जहाँ पे दो इंच का एक्स्ट्रा निशान लगाया था। तो मैंने इसको तिरछा मिला दिया है। अब नीचे बॉटम की तरफ भी आपको निशान लगाना है, तो यहाँ पे भी आपको डेढ़ इंच का निशान लगाना है। तो मैंने ये डेढ़ इंच का निशान लगाया क्योंकि ये डेढ़ इंच का जो निशान वो सिलाई में चला जाएगा। अब इसके बाद नीचे वाले पॉइंट को और आसन वाले पॉइंट को मिला देना है और आसन की तरफ भी आपको एक इंच की गोलाई कर देनी है।
मैंने यहाँ से गुलाई कर
तो इस प्रकार मैंने ये पूरे निशान कंप्लीट कर दिए हैं।
तो ये निशान लगाया है। यहाँ से आप कितनी होगी कटिंग
तब इसकी कटिंग कर देनी है और ये नीचे से मेरा थोड़ा रह गया है तो मैं इसको भी निशान लगा दूँगी और इसकी कटिंग कर दूँगी।
दिखा देती हूँ।
तो इस प्रकार आप भी बड़ी आसानी से pant plazo की कटिंग कर सकते हो। तो मैंने नीचे मोरी को ज़्यादा रखा है तो आप मोरी कम भी रख सकते हो। तो मैंने इसकी कटिंग कर दी है। अब कटिंग करने के बाद यदि आपको आगे से डार्ट लगानी हो तो इसके लिए आपको क्या करना है कि आगे वाला यानी कि फ्रंट वाला पीस आपको लेना है और बैक वाले पल्ले को आपको छोड़ देना है। और जो फ्रंट वाला पल्ला है उसमें जो सेंटर वाली लाइन लगाई थी पहले मैं उसको डार्क करूँगी, उसके बाद मैं बताऊँगी कि आपको डार्ट कैसे लगानी है। अभी जो सेंटर लाइन है वहीं से ही आपको ऊपर से नीचे की तरफ चार या साढ़े चार इंच का निशान लगा देना है। और जिस प्रकार आप ब्लाउज़ में डार्ट लगाते हो उसी प्रकार डार्ट लगानी है, लेकिन आपका जो एक इंच के करीब कपड़ा सिलाई में जाना चाहिए ऊपर से।
दोनों तरफ़
तो इस प्रकार दोनों तरफ आपको डार्ट लगानी है। तो दोनों तरफ डार्ट लगाने के लिए मैं क्या करूँगी, नीचे से भी इसके निशान ले लूँगी
उतार लेती हूँ।
और ऊपर की तरफ भी मैं ये कुटका लगा दूँगी ताकि ध्यान रहे कि यहाँ पे डार्ट लगानी है।
डालने वाली हूँ। तो आप चाहो तो
तो यदि आप pant plazo में दोनों यानी कि राउंड में इलास्टिक लगा रहे हो तो आपको डार्ट की वैसे ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यदि आप आगे बेल्ट और पीछे इलास्टिक लगा रहे हो तो डार्ट आपको डालनी ही चाहिए।
डाल सकते हो। तो मैं
अब इसके बाद मैं आपको इसकी बेल्ट निकाल के दिखाती हूँ। तो मैंने यहाँ पे बेल्ट निकालने के लिए कपड़ा लिया है और ये मेरा कपड़ा डबल फोल्ड में है। तो यहाँ पे मैं बेल्ट की जो चौड़ाई है वो सवा इंच रखने वाली हूँ तैयार। तो इसके लिए मुझे साढ़े तीन इंच की चौड़ाई का कपड़ा लेना होगा। तो साढ़े तीन इंच चौड़ाई का कपड़ा लूँगी और ये मैंने कपड़े को फोल्ड कर दिया, यानी कि ये मेरा कपड़ा फोर फोल्ड में हो चुका है। तो मैं दोनों की बेल्ट जो है एक साथ निकालने वाली हूँ कि आगे वाले पल्ले और बैक वाले पल्ले की बेल्ट एक साथ निकालूँगी। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि बैक वाला पल्ला पहले लेना है, क्योंकि बैक वाला जो पल्ला है वो थोड़ा बड़ा होता है और आगे वाला जो फ्रंट वाला वो छोटा होता है। यदि आपके पास कपड़ा ज़्यादा हो तो आप बैक वाला पल्ला पहले लीजिए या फिर आप अलग अलग करके भी बेल्ट इसकी निकाल सकते हो। तो मैं यहाँ पर एक साथ ही निकालने वाली हूँ।
में कपड़ा है तो मैं पीछे
तो ये मेरा कपड़ा फोर फोल्ड में है।
साथ में बता दूँ तो पहले आप बैक वाले
तो पहले इस प्रकार मैं इसको मेज़र करूँगी और आपको साइड में जो है कपड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा लेकर ही चलना है, यानी कि कपड़ा कम नहीं रहना चाहिए।
बैक वाले पहले वापस
यदि ये एक्स्ट्रा होगा तो आप इसकी कटिंग कर सकते हो।
कपड़े पे तो इतना मेरा ये आ जाएगा कपड़ा। तो मैं यहाँ पे निशान लगा दूँगी और इसकी
और इसकी जो चौड़ाई है मैं साढ़े तीन इंच रखूँगी।
साढ़े तीन इंच
और यदि आप डेढ़ इंच की बेल्ट लगा रहे हो तो आपको चौड़ाई इसकी चार इंच रखनी है, लेकिन मैं यहाँ पे सवा इंच की बेल्ट लगाऊँगी तो इसलिए मैंने साढ़े तीन इंच रखा है।
इसकी मैं कटिंग कर दूँगी।
तो इस प्रकार इन दोनों को भी मैं आपस में अलग अलग कर दूँगी। तो मैंने दो एक साथ बेल्ट निकाल लिए है और आपको सीधे पुट्ठे का यानी कि सीधे और उल्टे का भी निशान लगा लेना है।
ये आगे पीछे जो है ये इलास्टिक भी लगने वाला है।
तो ये बैक वाला पल्ला है और इसके साथ ये बैक वाली बेल्ट है और ये फ्रंट वाला पल्ला है और ये फ्रंट वाले पल्ले की जो है बेल्ट है, ये थोड़ी एक्स्ट्रा है तो इसकी मैं थोड़ी कटिंग करूँगी क्योंकि एक साथ इसकी कटिंग की थी इसलिए थोड़ी एक्स्ट्रा हो गई है।
ये मेरा एक्स्ट्रा कपड़ा है।
तो आप अलग अलग करके भी इसकी कटिंग कर सकते हो। तो इस प्रकार मैंने बेल्ट की जो है कटिंग कर दी है।
कटिंग करके।
तो मैंने यहाँ पे पॉकेट की भी कटिंग कर ली है तो इसका जो मेज़रमेंट इनकी लंबाई और चौड़ाई मैं बता देती हूँ कि कितनी है। तो ये मैं, ये जो पॉकेट है वो फोल्ड में है तो इसकी लंबाई बारह इंच है और जो इसकी विड्थ है यानी कि चौड़ाई वो छः इंच है। तो आपको बारह बाई छः का फोल्ड में कपड़ा लेना है और जहाँ से ये ओपन है, खुला भाग है, वहीं से आपको डेढ़ इंच की गोलाई कर देनी है। इस प्रकार ये पॉकेट बन जाएगी। तो मैंने यहाँ पे आपको pant plazo की कटिंग के बारे में पूरी जानकारी दी है। यदि वीडियो आपको अच्छी लगती हो और पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, Subscribe कीजिएगा और आप मेरे Silai Mantra पेज से भी जुड़ सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।